हेलो दोस्तों मेरा ना मैं आरज रातेगर फ्लॉमिनल आरज रसेल चानल तो मंडे नाइट रोके शुरुआत होते हैं न्यू डबली डबली चैंपियन ब्रॉक लेस्नर से ब्रॉक लेस्नर आते हैं अपने हस्ते केल त्यावतर में काव बॉय उन्होंने हैट पेनी थी पॉल डेस्नर उनको बहुत पॉप कर रहा था। बहुत अनरजेटिक था डबल डबली चैंपियन भी बहुत अनरजेटिक थे मतलब कि ब्रॉक लेस्नर वो कहते हैं कि मैं यूनुवर्सल चैंपियन बनने वाला हूँ आट रसल मेंटारbayर्ट अथाल बॉल पाते हैं उसके पहले ही interrupt करते हैं उनको Paul Heyman Paul Heyman कहते है कि तुम रियल चैंपिन नहीं हो लेकिन Brock Lesnar कहते हूँ कहते है कि मैं reigning defending under spirit WWE World Heavyweight Champion हूँ उसके बाद Paul Heyman की बोलती बंद हो जाती है लेकिन Paul Heyman कहते है कि तुम आरा मैच Medical Square Garden में Bobby Lashley साथ होने वाला है और तुम चैंपिन्शिप नहीं ले जा सकते हैं WrestleMania 38 में क्योंकि Bobby Lashley तुमें हरा देंगा उसके बाद Brock Lesnar कहते है कि तुमें पता है कि मैं Next Friday को कहा हूँगा तो Paul Heyman कहते है कि मुझे नहीं पता तुम शायद अपने होम ताउम में होंगे लेकिन Brock Lesnar कहते है कि मैं SmackDown पर आने वाला हूँ और मैं Face to Face करने वाला हूँ Roman Reigns के साथ शायद मैं Roman Reigns को पीड़ी भी सकता हूँ उसके बाद Paul Heyman की हवाया उड़ जाती है और यह सेगमेंट यहीं पर खता है अब बात करते हैं में इविंट की जो होना था आरके ब्रो वर्सस सेट रॉलेस और केबे नोवल्स का जो जिता वो एड़ होता टैग टीम के मैच में जो होने वाला नेक्स दूइक को तो इस मैच में यह मैच काफी बड़ी था ब्लॉक बास्टर आपको यह मैच देखने को मिलेगा Monday Night Raw में और इस मैच में विक्टरी मिल चुकी है केबे नोवल्स और सेट रॉलेस को लास्ट मुवमेंट पर यह बहुत बढ़िया चल रहा था मतलब कि इसका फिनिश बहुत अच्छे तरीके सेट रॉलेस न अपना वक्कल बाम दे दिया मैट रिडल को उसके बाद स्टर्नर आता है उसके बाद हेड स्टॉप आता है और उसके बाद नहीं उठ पाए मैट रिडल 1,2,3 और वहाँ पर सेट रॉलेस और केबेनों जित जाते वो एड हो जाते उस मैच में जो कि होने वाला है रॉट टैक टीम चैंपिनशिप के लिए आपको यह वीडियो पस्तर नहीं तो लाइक कीजिए सब्स्राइब कीजिए और कमेंट तो दरूर करना धन्यवाद